हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर एंड uh, इस लेक्चर में। सो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हमने क्वांटिफायर्स फिनिश कर दिया था, जिसके अंदर uh, आपने देखा कि किस तरीके से कोई भी अगर क्वांटिफाइड स्टेटमेंट दिया गया हो तो उसका ट्रुथ वैल्यू कैसे निकालते हैं, कैसे चेक करते हैं ट्रू है कि फॉल्स। आपने पूरा क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस भी किया होगा, मुझे पता है ये बात। एंड अगर आपने नहीं प्रैक्टिस किया तो गलत बात, फटाफट प्रैक्टिस कर लो उसको। एंड गाइज, उसके बाद मैंने आपको बताया था क्वांटिफाइड स्टेटमेंट में कन्वर्ट कर कैसे करते हैं किसी भी ओपन सेंटेंसेस को, क्योंकि हमारे पास जो वैल्यूज दी गई थी वो नेचुरल नंबर दिया गया था एंड uh, सब कुछ हमें नेचुरल नंबर के ऊपर ही डिफाइन करना था। तो अगर सारे नेचुरल नंबर ने किसी एक कंडीशन को सेटिस्फाई किया रहेगा तो वहां पे फॉर ऑल लग जाता है। अगर सारे नहीं कर पाते, कुछ लोग ही करते हैं, तो हमेशा there exist आता है, ये बात आपको पता ही है। एंड उसके हिसाब से आपने पूरा का पूरा ओपन सेंटेंस कन्वर्ट किया बच्चों क्वांटिफाइड स्टेटमेंट में। अब जो मैं बताने वाला हूं 1.5 खत्म होने वाला हो गया है, अब आपका 1.6 आने वाला है, जो कि देखा जाए तो one of the most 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 important exercise है, क्योंकि यहां से बच्चों क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछ ही लेता है। 98% चांसेस है, 95% चांसेस है क्वेश्चन आ ही जाता है। जी हां बच्चों, Truth Table, यस सही समझा आपने। मैं आपको बात करने वाला हूं Truth Table के बारे में। ये Truth Table क्या होता है? सभी को Truth Table ड्रॉ करने आना चाहिए, नहीं आता गलत बात, आपको सीखना पड़ेगा मेरे साथ में। तो बच्चों याद रखना, Truth Table की बात करेंगे तो सबसे पहले आपको नॉट का टेबल पता होना चाहिए। तो बोलो नॉट का टेबल क्या होता है बेटा? यस, सभी को पता है नॉट का टेबल कि सर अगर ये पी है तो ये निगेशन पी होता है, अगर ये ट्रू है तो ये क्या आएगा फॉल्स, अगर ये फॉल्स है तो ये क्या हो जाएगा ट्रू, ये तो पता ही आपको। फिर दूसरा बच्चों एंड का टेबल, एंड क्या बोलता है? ये पी है, ये क्यू है और बच्चों ये पी एंड क्यू है, तो true true false false true false true false. तो एंड क्या बोलता है बेटा? अगर दोनों ट्रू है तो आंसर ट्रू होगा, अदरवाइज फॉल्स। वो दोनों ट्रू नहीं है, यहां पर भी नहीं है और यहां पर भी नहीं है, तो इन सबके केस में आंसर बोलो क्या हो जाएगा फॉल्स। तीसरा और, और क्या बोलता है बेटा? चलो ध्यान से देखो सभी लोग, अगर ये P है ये Q है तो ये क्या हो जाएगा P और Q। So true true false false, सबको पता है कैसे लिखना है, ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स। बोलो और में क्या होता है बेटा? एक भी ट्रू होगा तो आंसर ट्रू होगा, मतलब देखो ना एक भी ट्रू है क्या है, एक भी ट्रू है क्या है, इन दोनों में से एक भी ट्रू है क्या, हाँ सर है, बट इसमें से कोई भी एक भी ट्रू है क्या, नहीं। तो देखा सिर्फ लास्ट वाले में कोई भी एक आंसर ट्रू नहीं था, बट बाकी सभी में कोई इनको एक बंदा ट्रू आ ही रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा ट्रू।
Fourth, if then. बच्चों if then में कैसा होता है, अगर ये P दिया ये Q दिया तो इसको हम क्या बोलते हैं, P implies that Q। True true false false, true false true false. तो इंप्लाइज क्या बोलता है बेटा, पहला ट्रू होना चाहिए दूसरा फॉल्स, तभी आंसर फॉल्स आएगा। तो यहाँ पे पहला ट्रू है बट यहाँ पे दूसरा फॉल्स नहीं है, यहाँ पे पहला ट्रू है यहाँ पे दूसरा फॉल्स है। यस बच्चों ये देखो, ये सारी चीजें बहुत डिटेल में मैंने सिखाई हुई हैं, मैं सिर्फ आपको यहाँ पे रिवाइज करवा रहा हूँ सो that कि आपको कोई दिक्कत ना रहे। क्लियर बच्चों? चलो, सो, पहला ट्रू होना चाहिए दूसरा फॉल्स, तो ये आंसर फॉल्स आएगा, अदरवाइज हर केस में आंसर क्या मिलेगा आपको, ट्रू ट्रू ट्रू। चलो बढ़िया है। Fifth one, if and only if. तो बच्चों इफ एंड ओनली इफ क्या बोलता है, देखो आपका पास ऐसा कुछ स्टेटमेंट दिया रहेगा, ये P होगा ये Q होगा और P double implies that Q होगा। बच्चों true true false false, true false true false. So double implies क्या बोलता है, सेम सेम तो है तो ट्रू, बच्चों सेम सेम है तो ट्रू, सेम सेम है तो true, otherwise false. Same same है तो true, otherwise false, same same है तो true, otherwise false, same same है तो true, otherwise false. Clear? Yes. तो ये पूरे टेबल आपको पता होने चाहिए। अच्छा एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूं बच्चों, एक चीज और, सबका ध्यान मेरी तरफ प्लीज, कोई और कलर चलो ये लेते हैं, ठीक है। मान के चलो मेरे प्यारे बच्चों, ऐसे मेरे पास रैंडमली मैं एग्जांपल ले रहा हूं, कोई स्टेटमेंट है P और Q and negation P, ऐसे ही मैंने एग्जांपल लिया, ठीक है। तो बच्चों सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह होता है कि इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट का अगर मुझे Truth Table बनाना है, प्लीज ध्यान दो, तो सवाल उठता है कि सर, चलो एग्जांपल नहीं लेते हैं, सबसे पहले सवाल उठता है कि सर कितने रोज होंगे और कितने कॉलम्स। जैसे अगर दो स्टेटमेंट है बच्चों पी क्यू, तो आप सभी को पता है दो बार हम ट्रू लिखते हैं, दो बार फॉल्स लिखते हैं, फिर एक बार ट्रू लिखते हैं, एक बार फॉल्स लिखते हैं, एक बार ट्रू लिखते हैं, एक बार फॉल्स लिखते हैं, बराबर है ना? यस। सो दो स्टेटमेंट के लिए हमेशा हमको ऐसे लिखना होता है। लेकिन अगर तीन स्टेटमेंट आ जाए पी क्यू आर, तो बच्चों कैसे याद रखने का, टू रेस टू थ्री, जो नंबर ऑफ रोज होता है ना, ये हमेशा होता है टू रेस टू एन। बोलो क्या होता है बच्चों, टू रेस टू एन, जहां पे एन का मतलब होता है नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स।
देखो एकदम डिटेल बता रहा हूं, आपको जानना है कितने रो हैं, एक रो, दो रो, तीसरा रो, चौथा रो। अगर आपको जानना है कितने रो हैं तो वो कैसे मालूम पड़ेगा? टू रेस टू एन से। तो बच्चों यहाँ पे जो एन है, बोलो एन यहाँ पे क्या होता है? नंबर ऑफ स्टेटमेंट। बच्चों यहाँ पे एन क्या होता है? नंबर ऑफ स्टेटमेंट। एकदम डिटेल में बता रहा हूं मैं आपको। तो अगर पहला केस नंबर ऑफ स्टेटमेंट मतलब n इक्वल टू टू, तो देखते हैं हमारा नंबर ऑफ रोज क्या मिलेगा, two raise to two which is equal to four. Yes, जब दो स्टेटमेंट है फोर रोज थे, एक दो तीन चार, देखा आपने टोटल चार रो हैं, चार का हाफ किया तो टू आया, इसलिए दो बार ट्रू लिखा है, दो बार फॉल्स लिखा। फिर टू का हाफ किया वन, हाफ हाफ मतलब आधा करने का, तो नंबर ऑफ रोज कितना मिला बेटा? चार। चार वैल्यू है ना, चार को आधा कर दो तो दो बार ऊपर दो बार नीचे, दो बार ट्रू दो बार फॉल्स। फिर टू का हाफ करो एक, तो एक बार ट्रू एक बार फॉल्स, एक बार ट्रू एक बार फॉल्स। देखा, वैसे ही अगर n की वैल्यू थ्री हो जाए, मतलब व्हेन n मतलब नंबर ऑफ स्टेटमेंट तीन है, जैसे पी क्यू आर, तो देखते हैं यहां पे नंबर ऑफ रोज कितना आएगा बच्चों, two raise to three is equal to eight. A six मत बोल देना, टू थ्री जा सिक्स, नहीं, टू रेस टू थ्री मतलब two into two into two, that is eight, बराबर ना। सो एट आया, मतलब एट रोज होगा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ रो होगा बेटा। अगर आठ रो है तो पूरी वैल्यू कैसे लिखेंगे? हाफ कर करके, तो एट का हाफ फोर, चार बार ट्रू लिखो, एक बार ट्रू, दो बार, तीन बार, चार बार, फिर चार बार फॉल्स भी लिखो, एक बार फॉल्स, दूसरी बार फॉल्स, तीसरी बार फॉल्स, चौथी बार फॉल्स। देखा आपने, तो टोटल आठ वैल्यू थी, तो आधा किया, चार बार ट्रू चार बार फॉल्स। फिर फोर का हाफ करो, फोर का हाफ करो बेटा, फोर का हाफ क्या होता है? टू। फोर का हाफ क्या होता है? टू। तो दो बार ट्रू मतलब टी टी, फिर दो बार फॉल्स मतलब एफ एफ, फिर दो बार ट्रू मतलब टी टी, फिर दो बार फॉल्स मतलब एफ एफ। देखा आपने इस तरीके से। फिर टू का हाफ करेंगे आएगा वन, राइट। तो एक बार ट्रू एक बार फॉल्स, एक बार ट्रू एक बार फॉल्स, एक बार ट्रू एक बार फॉल्स, एक बार ट्रू एक बार फॉल्स। देखा आपने बच्चों, क्लियर। तो ये हमने थ्री बाय थ्री का बना दिया क्योंकि क्वेश्चन में थ्री बाय थ्री भी आ सकता है। सो, कैसे मालूम पड़ा number of rows? Yes, two raise to n से। अगर एन यहाँ पे थ्री है तो टू रेज टू थ्री होगा, और बच्चों टू रेज टू थ्री की वैल्यू होती है एट, मतलब आठ रोज होंगे, एक दो तीन चार, इस तरीके से आठ रो होंगे। तो देखेंगे सबकी वैल्यू क्या है, वो कैसे लिखेंगे। तो एट का हाफ किया, कितना मिला बच्चों? फोर। तो चार बार ट्रू चार बार फॉल्स, चार बार ट्रू चार बार फॉल्स। फिर फोर का हाफ किया टू, तो दो बार ट्रू, दो बार फॉल्स, दो बार ट्रू, दो बार फॉल्स। टू का हाफ किया वन, तो एक बार ट्रू, एक बार फॉल्स, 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 एंड सो ऑन। बात समझ आ गया? यस। तो इससे हम जानते हैं कितने रोज आते हैं। अब बच्चों आता है आपका number of columns. Please, number of rows तो आपने सीख ही लिया कैसे चेक करना होता है, क्योंकि बच्चों ये सारी चीजें मैं क्यों बता रहा हूं, कभी गलती ना हो Truth Table में। तो बच्चों नंबर ऑफ कॉलम्स क्या होता है? स्टेटमेंट्स प्लस, समझ जरा, स्टेटमेंट्स प्लस ऑपरेटर्स। आपके क्वेश्चन के अंदर कितने स्टेटमेंट हैं और कितने ऑपरेटर है। और जैसे स्टेटमेंट मतलब पी क्यू आर एस है, इसको हम स्टेटमेंट बोलते हैं। और बच्चों ऑपरेटर बोला मतलब जैसे एंड और negation, if then, if and only if, तो ये सब ऑपरेटर है, ठीक है। तो हमारे क्वेश्चन के अंदर कितने स्टेटमेंट है और कितने ऑपरेटर हैं वो ध्यान देना होता है। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, अगर क्वेश्चन है बच्चों पी और पी एंड निगेशन क्यू, बताओ इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स कितने होंगे इसका Truth Table बनाने के लिए, तो बताता हूं मैं। अब बोलोगे सर यहाँ पे तीन स्टेटमेंट है, अरे बेवकूफ ऐसा नहीं होता है बेटा, पी पी दो बार आ गया इसका मतलब ये नहीं होता दो है, एक ही है वो। कोई भी स्टेटमेंट रिपीट होता है उसको आपको एक ही बार समझना है, ठीक है। लेकिन ऑपरेटर की बात ऐसे नहीं होती है, ध्यान देना। तो पी पी एक ही बार हो गया और क्यू मतलब दो ऑपरेटर, सॉरी दो स्टेटमेंट। अच्छा ऑपरेटर कितना है, एक, दो और निगेशन तीन, देखा आपने। सो और है, फिर एंड है, फिर निगेशन है, तो एक ऑपरेटर, दूसरा ऑपरेटर, तीसरा ऑपरेटर, मतलब थ्री, टू प्लस थ्री बोलो कितना आएगा फाइव, मतलब इसके अंदर टोटल फाइव कॉलम्स ही बनेंगे। मैं दिखा देता हूं ना फाइव कॉलम्स, एक, दो, तीन, चार, पांच, ये फाइव कॉलम्स ही बनेंगे। और कैसे बनेंगे वो भी बताता हूं। एक, दो, तीन, चार, पांच, देखो सब लोग, इस, इसको मुझे लिखना है ना बेटा, ध्यान से देख, इसको मुझे लिखना है। यहाँ पे दो स्टेटमेंट है पी क्यू, तो पहले पी क्यू लिख दे, हाँ सर लिख दिया, बराबर। फिर बेटा ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, तो ब्रैकेट में कौन है, पी एंड निगेशन क्यू। तो ब्रैकेट को सॉल्व करने के लिए पी चाहिए एंड निगेशन क्यू चाहिए। पी तो है मेरे पास, पी तो है मेरे पास, but what about negation, sir negation क्यों नहीं है? तो पहले आप उसको सॉल्व करने से पहले निगेशन क्यू निकालो। निकाल दिया हमने, क्योंकि मेरे पास क्यू है तो क्यू का मैं निगेशन निकाल सकता हूं। अगर मेरे पास क्यू है तो क्यू का मैं निगेशन निकाल सकता हूं, सर निकाल दिया। तो देखो बच्चों ध्यान से, पी और पी एंड निगेशन क्यू, P और P and negation Q में हमने पहले ब्रैकेट को ध्यान दिया, तो ब्रैकेट में मुझे P and negation Q चाहिए था, निगेशन Q की कमी थी वो निकाल दिया। अब आपके पास P है, निगेशन Q है, तो दोनों का एंड निकाल दो, तो क्या हो जाएगा P and negation Q। देखा आपने। अब अगर आपके पास ये बंदा आ चुका है तो इसका P के साथ और निकाल लो, तो क्या हो जाएगा P और P and negation Q। देखा बच्चों, आ गया ना पांच में। क्या छठवां कॉलम लगा मुझे? नहीं। मतलब अगर इसका truth table बनाना तो ऐसे ही बनाना पड़ेगा ना, आगे आएगा बहुत सारे क्वेश्चन, बट ध्यान दो। क्लियर? सो इस तरीके से बच्चों ये पूरा बेसिक्स पता होना चाहिए truth table बनाने के लिए। नॉट क्या होता है, एंड क्या होता है, और क्या होता है, not if then क्या होता है, बोलते हैं ना इफ एंड ओनली इफ क्या होता है, सारी चीजें क्या होती हैं। उसके बाद आ, दो स्टेटमेंट का कैसे लिखने का, तीन स्टेटमेंट का, नंबर ऑफ रोज कैसे चेक करते हैं, नंबर ऑफ कॉलम्स कैसे चेक करते हैं, सब कुछ। चलो क्वेश्चन के तो समझते हैं। तो बच्चों ये हमारा है 1.6, प्लीज मैं 1.6 का क्वेश्चन नंबर 1 कर रहा हूं और वहां बहुत क्लियरली लिखा है prepare the truth table for the following given examples. जो कुछ एग्जांपल्स दिए उसका truth table बनाना है। तो चलो सब लोग यहां देखो, सबसे पहले बताओ इसके अंदर कॉलम कितने होंगे। सबको पता है रो तो रो बोल रहा हूं, पी क्यू दो ही स्टेटमेंट है तो रो तो का टेंशन नहीं है। कॉलम बताओ कितने होंगे, देखता हूं कौन बताता है मुझे। Yes, P implies that negation P और Q। चलो फटाफट जल्दी बोलो, ड्रॉ करते हैं हम लोग। अच्छा मैंने बताया नहीं कॉलम कितना है। तो बच्चों यहाँ पे स्टेटमेंट कितना है, P P Q, दो ही स्टेटमेंट है, तो टू प्लस ऑपरेटर कितना है, इधर इंप्लाइज, इधर निगेशन और इधर और, मतलब तीन ऑपरेटर है, इंप्लाइज निगेशन और, तो plus three is equal to five, मतलब पांच कॉलम बनेगा बेटा, बराबर कितना कॉलम बचेगा, पांच कॉलम। तो पांच कॉलम बनाते हैं। चलो चलो कोई नहीं, फर्स्ट हो गया, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, बस पांच ही बनाना ना। चलो पांच कॉलम बनाना बेटा, ध्यान देना। एक दो तीन चार पांच बना दिया। अब इसको हम लिखेंगे तो इसके अंदर पहले स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो स्टेटमेंट कौन है बेटा, P है, Q है, सही है, वो लिख दिया हमने। उसके बाद हमें इसको इसकी truth table बनाने के लिए पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना पड़ेगा। तो पहले ब्रैकेट के पास जाओ। जब ब्रैकेट में गए तो ब्रैकेट में पहले क्या है बेटा, निगेशन P और Q का मुझे निकालना है और निगेशन P Q का मुझे क्या निकालना है और, तो और निकालने के लिए Q तो था बट निगेशन P नहीं है, मतलब इसको सॉल्व करने से पहले निगेशन P पहले निकालना पड़ेगा। तो बच्चों आपको यहां से समझ में आएगा कोई भी चीजें क्यों पहले निकालनी होती क्यों बाद में।
तो आपने निगेशन P निकाल दिया। अब बच्चों आपके पास निगेशन P है, Q है, इन दोनों का निकाल लो और, तो क्या हो जाएगा निगेशन P और Q। देखा आपने, तो निगेशन P और Q का क्या हो गया, और आ गया। अभी पूरा ब्रैकेट है तो आप P का इस पूरे ब्रैकेट के साथ इंप्लाइज निकाल लो, P का इस पूरे ब्रैकेट के साथ में इंप्लाइज, तो ब्रैकेट आपने निकाला है निगेशन P और Q। देखा आप सभी ने, बस पांच ही कॉलम हुआ। क्या छठवां कॉलम आया या उससे कम हुआ? नहीं। तो इससे निकालते हैं नंबर ऑफ कॉलम। बच्चों ध्यान देना, आपको कोई नहीं बताएगा ये चीज, मैं बता रहा हूँ जो चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, नंबर ऑफ रोज कैसे करना है, नंबर ऑफ कॉलम्स कैसे करना है, सो that की गलती होने के चांसेस जीरो हो जाए, नो मार्जिन फॉर एरर ऐसा बोलते हैं ना। हाँ, कोई वैल कोई बोलता तरीका ही ना कि गलत हो पाए, सब कुछ एकदम स्टैंडर्ड फॉर्मेट में चले। तो बस देख लो सभी लोग। अब आपको पता है दो स्टेटमेंट है तो दो बार ट्रू लिखना है, दो बार फॉल्स लिखना है, एक बार ट्रू एक बार फॉल्स, एक बार ट्रू एक बार फॉल्स। बच्चों ध्यान देना, अब मैं truth table बनाने जा रहा हूं, प्लीज सब लोग बहुत ध्यान से देखना। जानते हो क्यों? कि जब भी, भी truth table बनाना होता है ना, तो हमेशा आप ऑपरेटर को बहुत ध्यान से देखते हो। तो बच्चों देखो ऑपरेटर का मीनिंग क्या है, उसका नेचर क्या है, पहले वो समझते हैं। तो यहाँ पे है निगेशन पी, तो हमें पता है निगेशन आ गया मतलब निगेशन हमेशा ट्रू को फॉल्स करता है, फॉल्स को ट्रू करता है। पहले दिमाग में बात ला दो, पहले उस ऑपरेटर का नेचर क्या है पहले वो दिमाग में ला दो, उसके बाद अप्लाई करो। डायरेक्टली अप्लाई करने जाओ गलती हो जाती है, इसलिए मत करो ऐसा। सो निगेशन पी मतलब पी का निगेशन है, तो निगेशन क्या बोलता है बेटा, ट्रू का फॉल्स, फॉल्स का ट्रू। तो ध्यान देना यहाँ पे पी है, इसलिए मैं हमेशा सॉल्व करते समय अपने एक हाथ से लिखूंगा, एक हाथ से यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं इंडिकेट करूंगा। तो ट्रू का फॉल्स, ट्रू का फॉल्स, क्योंकि निगेशन पी निकालना है ना, इसलिए पी को लिख रहे हैं। फॉल्स का ट्रू, फॉल्स का ट्रू, हो गया, हो गया जी, हो गया। अब क्या निकालना है, निगेशन पी और क्यू। तो निगेशन पी यहां पर है, क्यू यहां पे है, दोनों का और निकालना है। तो और क्या बोलता है बेटा, एक भी ट्रू है तो ट्रू हो जाएगा, एक भी ट्रू है तो ट्रू हो जाएगा। समझो जरा, एक भी स्टेटमेंट ट्रू है तो आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू। तो देखो जरा निगेशन पी, अच्छा इसमें आगे पीछे चलता है, खाली इंप्लाइज में आगे पीछे नहीं चलता, बाकी सब में आगे पीछे रखो कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ सो बच्चों इसमें क्या है कि इन दोनों का मुझे निकालना है और, क्योंकि निगेशन पी क्यू दोनों का निकालना है और, तो और निकालने के लिए मैं क्या बोलूंगा, एक भी ट्रू है क्या, हाँ सर एक ट्रू है, तो फाइनली इसका आंसर क्या आ जाएगा, ट्रू। एक भी ट्रू है क्या, नो। एक भी ट्रू है क्या, यस सर, तो आंसर आएगा ट्रू। एक भी ट्रू है क्या, यस सर, आंसर हो जाएगा ट्रू। यहां पे आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स, क्योंकि यहां पे एक भी ट्रू नहीं था। और क्या बोलता है बेटा, एक भी ट्रू है तो ट्रू, एक भी ट्रू है नो, एक भी ट्रू है तो ट्रू, एक भी ट्रू है तो ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। क्या बात है, एक नंबर यार। अब होने के बाद मुझे क्या निकालना है, इस स्टेटमेंट की वैल्यू। अब ये मुझे कैसे मिलेगा, P implies that negation P और Q करने से। तो P तो यहां पर है, और निगेशन पी और क्यू यहाँ पे है, दोनों का इंप्लाइज करना है। तो इंप्लाइज मतलब पहले पहले को देखेंगे, बाद में बाद वाले को देखेंगे। तो पहले कौन है? पी, तो पी को पहले देखना है। बाद में कौन है? निगेशन पी और क्यू, तो निगेशन पी और क्यू को बाद में देखना है। अच्छा क्या देखना है वो भी तो सोच लो। अरे टीएफ देखना है, मतलब पहला ट्रू होना चाहिए, दूसरा फॉल्स होना चाहिए। बेटा पहला क्या होना चाहिए? ट्रू, और दूसरा क्या होना चाहिए? फॉल्स। तो अगर पहला ट्रू है दूसरा फॉल्स है तभी आप लिखोगे फॉल्स, अदरवाइज ट्रू। तो ध्यान से देखो सभी लोग, पहला ट्रू है दूसरा फॉल्स है, नहीं सर। पहला ट्रू है दूसरा फॉल्स, हाँ सर देखो ना, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स, इसको इन दोनों को ही देखना है ना, राइट। तो पहला ट्रू दूसरा फॉल्स, तो टी तो टी एफ, तो आंसर क्या आ जाएगा? एफ। खत्म। यहाँ पे ट्रू नहीं है तो आगे चेक ही नहीं करना है, यहाँ पे भी ट्रू नहीं है तो आगे चेक ही नहीं करना है, क्योंकि पहले इसको देखना है। यहाँ पे ट्रू रहेगा तभी दूसरा फॉल्स चेक करना है, अगर मैच हुआ तो ही आंसर फॉल्स लिखना है, नहीं तो कुछ मत लिखो, ठीक है, चलेगा। यहाँ पे ट्रू था बट यहाँ पे फॉल्स नहीं था, कुछ नहीं लिखा है। यहाँ पे ट्रू था, यहाँ पे फॉल्स था, इसलिए फॉल्स लिख दिया, बाकी में कोई टेंशन की बात नहीं है। तो बच्चों टीएफ के केस में एफ लिखते हैं, अदरवाइज आँख बंद करके लिखना है ट्रू। देखा आपने, तो ये बन गया Truth Table. तो दो से तीन मार्क का क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब सॉरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस पर्टिकुलर चैप्टर का, इसलिए अच्छे से करना है उसको, ठीक है। चलो और क्वेश्चन करते हैं एक दो, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बेटा। क्या लिखा है? निगेशन पी और क्यू, सही है, एंड निगेशन पी और निगेशन क्यू, करेक्ट है बच्चों। चलो चलो फटाफट अब देखते हैं कितने कॉलम बनेंगे, देखते हैं। तो पहले पी कॉलम चेक कर लो एक बार फटाफट सब लोग, उसके बाद क्यू। आप सभी को पता है पी क्यू तो आने वाला ही है। देखते हैं इसमें स्टेटमेंट कितने बच्चों, P Q P Q statement दो ही है तो टू। अब ऑपरेटर भी चेक कर लेते कितने ऑपरेटर हैं। अच्छा एक बात और, ऑपरेटर चेक करोगे तो यहाँ पे देखो एक निगेशन एक हो गया, फिर ये दो हो गया, फिर तीन, फिर चार, फिर पांच, फिर छह, मतलब यहाँ पे सिक्स आएगा। लेकिन लेकिन negation P negation P repeat हो रहा है ना, तो उसको एक ही बार लो। ये निगेशन देखो ना, निगेशन पी के साथ में ही है और यहाँ पे भी निगेशन पी के साथ में है, तो क्या निगेशन पी आप दो बार लिखने जाओगे? नहीं ना, एक ही बार लिखोगे। तो यहाँ पे एक बंदा रिपीट हो गया, इसलिए हम लोग छह ऑपरेटर नहीं लेकर के पांच लेंगे, क्योंकि देखो ना यहाँ पे निगेशन पी का है एक ऑपरेटर, फिर और है दूसरा ऑपरेटर, ये तीसरा, फिर ये चौथा नहीं लेंगे। रुको रुको, मैं यहाँ पे एक मिस कर दिया था, रुको सॉरी गाइस। एक दो तीन चार पांच छह, एक minute, one two three four five six, बराबर सिक्स ऑपरेटर है, जिसमें से ये निगेशन रिपीट हो रहा है तो उसको एक ही बार कंसिडर करो, याद रखना, क्योंकि आप बना भी दोगे ना तो एक एक ऐसा ब्लैंक ही रहेगा।
सो एक दो तीन, इसको मतलब चार पांच, तो टू प्लस फाइव सेवन। अगर आपने गलती से सिक्स लिख करके आठ भी कर दिया कोई दिक्कत नहीं होने वाली यार, एक कॉलम बच जाएगा और क्या बच जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बट ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो तो कितना हुआ एक्चुअल में बच्चा जो बताया मैंने, यस, तो यहाँ पे two plus five is equal to seven, तो एक कॉलम, दो कॉलम, तीन कॉलम, चौथा कॉलम, पांचवा, छठवा, सातवां, बस। सबसे पहले पी क्यू लिख दिया हमने। अब क्या लिखने है बेटा, देखो यहाँ पे निगेशन पी है, यहाँ पे भी निगेशन क्यू है, मतलब अगर आपको इन ब्रैकेट्स को, पहले हम लोग ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, इस ब्रैकेट को और इस ब्रैकेट को सॉल्व करना है तो पहले निगेशन पी निगेशन क्यू चाहिए ही चाहिए, तो निगेशन पी निगेशन क्यू पहले लिख दो, उसके बाद में सोचो। चलो पहला ब्रैकेट हैंडल करते हैं। तो पहला ब्रैकेट सॉल्व करने के लिए मुझे क्या चाहिए बेटा, निगेशन पी और क्यू। सर निगेशन पी है, क्यू भी तो है, तो दोनों का और निकाल दो, निगेशन पी और क्यू। देखा बच्चों आपने। फिर दूसरा ब्रैकेट सॉल्व करना है, और दूसरा ब्रैकेट क्या बोलता है बेटा, निगेशन पी और निगेशन क्यू। निगेशन पी भी है, निगेशन क्यू भी है, दोनों का और निकाल दो, निकल गया, वो भी निकल गया, देखा आपने। फिर ये पार्ट यहां पे निकला और दूसरा पार्ट यहां पे निकला, दोनों ब्रैकेट आ चुके हैं, दोनों का एंड निकाल दो, वो भी आ जाएगा। तो निगेशन पी और क्यू मतलब फर्स्ट पार्ट, फिर सेकंड पार्ट, निगेशन पी और निगेशन क्यू, दोनों के बीच में एंड। देखा सात कॉलम में हो गया। अगर आप इसको छह लिए होते आठवां कॉलम, क्योंकि देखो ना आप छह क्यों ले रहे थे, क्योंकि निगेशन पी निगेशन पी दो बार रिपीट हो रहा है, बट लिख तो हम एक ही बार रहे ना, एक बार लिख दिया तो क्या दूसरे बार लिखने की जरूरत है क्या बच्चों? नहीं, ये तो कॉमन सेंस की बात है, इसमें सोचना ही नहीं। चलो फटाफट, true true false false, true false true false. Negation P बेटा, निगेशन पी क्या होता है, इसका उल्टा, मतलब ट्रू का फॉल्स, ट्रू का फॉल्स, फॉल्स का ट्रू, फॉल्स का ट्रू। देखा आपने, सो ट्रू का फॉल्स, ट्रू का फॉल्स, फॉल्स का ट्रू, फॉल्स का ट्रू। निगेशन क्यू मतलब क्यू का निगेशन, तो ट्रू का फॉल्स, फॉल्स का ट्रू, ट्रू का फॉल्स, फॉल्स का ट्रू। देखा बेटा आपने, क्लियर? चलो बढ़िया। निगेशन पी और क्यू, तो निगेशन पी यहां पे है, क्यू यहां पे है, दोनों का और निकालना है, और तो और क्या बोलता है बेटा, एक भी ट्रू है तो ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। और क्या बोलता है बेटा, एक भी ट्रू है तो ट्रू, अदरवाइज फॉल्स। एक भी ट्रू है क्या? हाँ सर है। एक भी ट्रू है? नहीं। एक भी ट्रू है क्या? हाँ सर है। एक भी ट्रू यहां पर भी है, यहां पे बोलो क्या आ जाएगा, फॉल्स। क्लियर? कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं ना, तो आगे बढ़ जाओ। निगेशन पी और निगेशन क्यू, इसका मतलब निगेशन पी निगेशन क्यू, यहां पे दोनों का और निकालना है, तो और क्या बोलता है बेटा, एक भी ट्रू है तो ट्रू। क्या यहां पे एक भी ट्रू है? नहीं। क्या यहां पे एक भी ट्रू है? यस।
एक भी ट्रू है क्या? यस। एक भी ट्रू है क्या? हाँ, तो दोनों ट्रू है सर, कोई फर्क नहीं पड़ता। सो, इन दोनों के केस में सिर्फ यही केस था जहां पे एक भी आंसर ट्रू नहीं था, बाकी हर केस में आंसर कोई ना कोई एक ट्रू हो ही रहा था। तो ओवरऑल आंसर क्या आ गया? ट्रू, और इस केस में आंसर क्या हो जाएगा? फॉल्स, करेक्ट। अब निगेशन पी और क्यू मतलब ये, निगेशन पी और निगेशन क्यू मतलब ये, इन दोनों का मुझे क्या निकालना है बच्चों? एंड। और एंड क्या बोलता है? दोनों ट्रू रहेगा तो आंसर ट्रू आएगा, दोनों ट्रू है तो आंसर ट्रू। चेक करते हैं, दोनों ट्रू है क्या? नो। दोनों ट्रू है क्या? नो। दोनों ट्रू है क्या? यस। दोनों ट्रू है क्या? यस। देखा आपने तो बच्चों, इस केस में टी टी आया और ऊपर के केस में क्या आएगा? F F, correct, yes. So please ध्यान से देख लो truth table, किसी को भी कोई गलती नहीं होनी चाहिए, truth table ड्रॉ करने आना ही चाहिए। सो आई होप कि गाइस सबको ये पूरा का पूरा आ, दोनों example, example in the sense ये पूरा एक्सरसाइज 1.6 का क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट टू क्वेश्चंस थे। आई होप कि सभी को समझ में आ गया। तो बच्चों प्लीज ध्यान देना, इस पूरे एक्सरसाइज में कोई भी कॉन्सेप्ट पूछा जाए उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको truth table बनाने आना ही चाहिए। जिनको भी truth table बनाने आ गया बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है बेटा। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में आएंगे तो थ्री मतलब तीन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन करेंगे। पहले आप इससे रिलेटेड एग्जाम्पल के अंदर दो स्टेटमेंट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है। जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए बेनिफिशियल होगा। बट प्लीज मैं कैसे कर रहा हूं उसको ध्यान दो कि किस तरीके से पहले ब्रैकेट को सॉल्व करता हूं, फिर धीरे धीरे मतलब एकदम अंदर घुस जाने का, सॉल्व करते बाहर चले आने का, बात खत्म, ठीक है। तो चलो स्टूडेंट्स मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। एंड जाने से पहले फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना, एंड अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करना, एंड इसी तरीके से अपना प्यार एंड सपोर्ट बनाए रखना। चलो बाय बाय स्टूडेंट्स।